Bollywood actor shahid kapoor और meera rajput की जोड़ी दर्शकों को बहुत पसंद है। दोनों की तस्वीरें सोशल मीडिया पर आए दिन वायरल होती रहती है। shahid kapoor ने साल दो हज़ार पंद्रह में meera rajput से शादी की थी, जिसके बाद दोनों एक बेटी और एक बेटे के माता-पिता बन चुके हैं। वहीं एक इंटरव्यू में meera rajput ने शाहिद को लेकर कई खुलासे किए। मीरा ने बताया कि आखिर उन्हें शाहिद से पहले कब प्यार हुआ। मीरा ने बताया कि आईफा अवार्ड के वक्त शाहिद को तीन दिनों के लिए स्पेन जाना पड़ा था। उस वक्त उन्हें एहसास हुआ कि शाहिद के बिना रहना उनके लिए मुमकिन नहीं है। मीरा ने बताया कि उस दौरान मैं लगातार शाहिद से वापस आने के लिए कह रही थी। वो तीन दिन मेरे लिए बहुत मुश्किल थे। इतना ही नहीं, मीरा ने यह भी बताया कि जब वो प्रेग्नेंट थी उस वक्त हमें फील हुआ कि हम दोनों एक दूसरे के लिए कितने ज़रूरी हैं। मीरा कपूर ने अपनी पहली मुलाकात के बारे में बात की और कहा कि हम दोनों के पेरेंट्स ने हमारा रिश्ता करवाया, लेकिन जब हम पहली बार मिले तब सात घंटों तक लगातार बातें करते रहे। आपको बता दें कि meera rajput और shahid kapoor की शादी काफ़ी चर्चा में रही थी, जिसका सबसे बड़ा कारण था उनकी उम्र का फासला। जब दोनों की शादी हुई तब shahid kapoor चौंतीस साल के थे और meera rajput इक्कीस साल की थी। महज छोटी सी उम्र में meera rajput ने shahid kapoor से शादी की और अब दोनों की एक बेटी और एक बेटा है और दोनों अपनी ज़िंदगी को काफ़ी अच्छी तरीके से जी रहे हैं। वहीं इस इंटरव्यू में जब meera rajput ने बताया कि उन्हें shahid kapoor से कब प्यार हुआ और कब उन्हें लगने लगा कि शाहिद के बिना उनका रहना मुश्किल हो सकता है, ये सारी चीज़ें meera rajput ने खुद इंटरव्यू में कही थी अपने पति shahid kapoor को लेकर। जी हाँ, इन दोनों की अरेंज मैरिज हुई थी और दो हज़ार पंद्रह में इन दोनों ने शादी की थी और अब कई सालों बाद इनके दो बच्चे हो चुके हैं, एक बेटी और एक बेटा, और अपनी ज़िंदगी को काफ़ी अच्छी तरीके से दोनों जी रहे हैं। क्या कहना है आपको इस पर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। जुड़े रहिए हमारे साथ। next nine news से सुरभि की रिपोर्ट।